हलो असलाम लेकुम और वेलकम बैक टू माई चैनल ऑन टुडेइज मेनीव इच्वी मिनाज तो मैं हूँ शूभी तो आज मैं बनाने वाली हूं डॉल केक चौकलेट फ्लेवर का तो चलिए अपने वीडियो को शुरू करते हैं तो ये चॉकलेट प्रेवर का केक है और तीन पॉंड का केक है तो मैंने धाई कप चॉकलेट प्रिमिक्स लिया है और इसको अच्छी तरह से हम इसका बैटर बनाएंगे जैसे हमेशा बनाते है तो जितना प्रिमिक्स लिया उसे हिसाब से ओयल डालेंगे और खुब अच्छी और आपको वेट करके मैं देखा दूंगी कि कितना वेट हुआ है। तो बैटर रेडी हो गया। इसको दो जगह मैंने डिवाइड किया है। एक तो मैंने गोल तिन में 10 इंच वाला उसमें डाला है। थोड़ा सा बैटर और थोड़ा सा बैटर डाला है। जो डॉल केक करके उसके बाद नीचे वाली और में बेकिंग करनी है टाइमर मैंने दिया इसको 45 मिनट का और 180 डिग्री पर बेक करना है अब जब तक के केक बेक हो रहा है मैंने सोचा गनाश रडी कर लेती हूं तो गनाश रडी किया है एक पट्टी जो एक चॉकलेट का स्लाब होता है उस 500 ml क्रीम चाहिए तो मेरे पास 2 दब्बे में थोऑ-थोऑ क्रीम बच्ची वी थी मैंने दोनों लेकर मिला लिया है और दोनों मिला के क्रीम इतनी थी कि मेरा डॉल्क एक जो है रेडी हो जाएगा तो इसको विप कर लेना है तो क्रीम मैंने विप कर लिया है अब इसको चॉ कोबिल स्पून आइसिंग शुगर अगर आइसिंग शुगर नहीं है तो आप पीसीवी चीनी बिल्कुल छान के डाल सकते हैं अब मेरी मेरा केक भी बेक हो गया है तो अब इसको निकाल लेंगे बिल्कुल गर्म है मुझे जल्दी-जल्दी करना था तो बहुत जादा ही गर् काट में तो मैंने निशान लगाए क्योंकि जब बहुत गर्म केक होता है काट ये चूर भी हो जाता है बहुत जादा तूटने का CHANCE रहता है तो थोड़ा निशान लगा ke मैंने धागे इसको हिफादत से काटना पड़ता है अभी उपर की जो लेयर है बिल्कुल चिप-चिपी है तो इसको भी मैंने निकाल दिया हलका सा टच किया तो निकालाया सारा अब इसको तीन लेयर मुझे कट करना है क्योंकि हाइट भी चाहिए केक में तो तीन लेयर में का निशान लग कर लिजिएगा तो सही सकतेगा नहीं तो बहुत जादा यह तूटने का चांस रहता है यह बिल्कुल इतना घर में कि दभाब देख रही है और हाथ मेरा जल रहा है अब चलते हैं क्रीम की तरफ तो क्रीम को विप करके मैंने फ्रिज में रख दिया था ताकि क्रीम अच्छ की तो पहले बड़े बाले की लेरिंग कर लेंगे तो पहली मैंने रखी और बिल्कुल थंडा पानी लिया है क्योंकि बहुत ज्यादा गर्म था आप ने देखाई है तो इतने केक को अगर आप क्रीम लगाएँगा तो क्रीम आपकी मेल्ट हो जाएगी और केक जो तेरा मेर का ख्याल रखना है और उस निसाब से काम करना है क्योंकि जब हम घर में के एक बना के देते हैं किसी को तो लोग कभी भी ऑर्डर देते हैं लग दो घंटे पहले भी अगर हुआ तो और दे दिया एक घंटे पहले भी ऑर्डर देते हैं लोग और जब देते हैं तो वह ऐसे हम पर देखें लेयर को सेट कर लिया था अब चोटे के बाले के की तरफ चलते हैं और इसकी लेयरिंग भी हम सेम प्रोसेस से कर लेंगे पहले सोकिंग फिर क्रीम लगानी है फिर गनाश चोकोचेप जो भी आपको लगाना है वो लगा लेजे देकुरेशन कैसी है अच्छी है खराब है तो इसको जानने के लिए आपको वीडियो इन तक देखना जरूरी है तो वीडियो को इन तक जरूर देखिएगा तो देखिए इसकी पर भी क्रीम लगा दिया मैंने इसकी उपर भी गनाश लगाना है और चौकोचिप लगाना है इ अच्छे से सबसमान डालती हूँ वह आप देखते भी होंगे मेरी वीडियो में तो फिर मेरा ये तीनों लेयर सेट हो गया था फिर क्रीम लगाई है और इस तरह का सॉफ्ट स्क्रेपर लेना है तो तीनों लेयर को सेट करने के बाद हो इसी क्रीम लेना है ये अच्छा ले थी और इस ये जो डॉम शेप वाला केक है ना इसको इसके उपर रखना है तो बस छोटा सथा अराम से पैलेट नाइफ से उठी गया और इसको यहां रख लिया अब यह डॉल लेनी है अब डॉल का ड्रेस बनाना है तो बिल्कुल छोटा वाला जो स्टार वाला नोजल होता है ना वो लगा लिया है मैंने पाइपन बैग में और क्रीम में डाला है बर्गंडी कलर और बर्गंडी कलर से मैं इसकी ड्रेस बना रही हूं तो जैसी ड्रेस आपको बनानी है वैसे बना लेजे जब तो नोजल से अगर आप ड्रेस बना रहे है डॉल की तो चोटी हो भी बना सकते हैं तो छोटी बच्ची के लिए केक था तो उन लोगों को इस तरह की चीज बहुत पसंद आती बच्चों को तो मैंने जैसे बच्चे को पसंद आती उस टाइप की डिजाइन सोची और उस इसाब से कर रही थी जो भी डिजाइन बनाई है सेमेट्री रखी उसम सीक्वेंस में होना चाहिए अपने काम में फिनिशिंग लानी है तो हमेशा सीक्वेंस का ध्यान रखिए लाइन को फॉलो किजिए तभी नीट अन क्लीन आपकी डिजाइन जो है कोई सी भी डिजाइन सिंपल डिजाइन भी अच्छी लगेगी बहुत अच्छी डिजाइन मिया इसी सीटष भी नहीं तो अब देख़े मैंने कहँ मिंई एरिंग में बना दिया और ब्रेस इसी विज Allah पर मैंने कलर चीllä की जा hope और बर्राउन और बर्गंडी म्राओन तो वही चॉक्लेट क्रिम है क्योंकि बच्चे का केक है तो ज्यादा कलर यूज करना अच्छा नहीं था तो इसी वैसे मैंने वो चॉकलेट क्रीम रखी है ब्राउन कलर के लिए तो बरगंडी कलर बनाना था तो उसके लिए थोड़ी सी क्रीम में कलर चाहिए था तो थोड़ा सा कलर मिलाया और बरगंडी शेड लाइट ही बरगंडी रखा डार्क नहीं किया और बस लाइन लाइन से रोजेट बनाना शुरू किया मतलब ऐसी डिजाइन बनाई कि जिसमें चॉकलेट वाला वाली क्रीम ज्यादा लगे और कलर वाली क्रीम कम लगे तो रोजेट के लिए मैंने चॉकलेट क्रीम को एन बन नोजल लगाया था और यह जो बरगंडी वाला कलर से जो ड्रॉप वाला फ्लावर बना रही हूं उसमें एन टू नंबर कर नोजल लगाया है और बस इस तरह से गैप्स को ड्रॉप ड्रॉप से भर दिया है अब नीचे भी वैसे ही रोजेट बना दिया है लब कोशिश यह की है कि मुझे जो कलर वाली क्रीम कम से कम यूज़ करनी पड़े सिर्फ ऐसा शेड आ जाए कि बच्चे को कलर भी लगे और डिजाइन भी कंप्लीट हो जाए तो इस तरह से मेरी डॉल केक की डिजाइन कंप्लीट हो गई है तो डॉल तो बहुत प्यारी रेडी हो गई है तो अब इसके खुब्सक्रती में चार चांद लगाना है तो उसके लिए क्या कर रही हूं मैं गोल्डन लस्टर डस्ट भर रही हूं यह पंप का आता है स्प्र लगने लगे कि इतनी खुब्सूरत बहुत प्यारी सी डॉल लग रही थी जिसके लिए बनाया था वह बच्ची बहुत जादा हैपी थी इसको ले करके तो बस हम लोगों क्या चाहिए जो काम हम करें वो लोगों को पसंद आए बस इतना ही चाहिए होता है अब आपनों को कैसी लगी वो तो आप लोग बताईएगा अगर अच्छी लगी होगी तो इसको शेर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमली में जिनको बेकिंग में इंट्रेस्ट है अब चलिए इसका वेट भी आपको देखा देती हूं तो यह देखिए 1613 ग्राम का हुआ है मेरी यह वाली देकोरेशन आप लोगो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताईएगा वीडियो मेरी अच्छी लगी होगी तो इसको लाइक शेर सब्सक्राइब कर दीजिएगा बेल आइकन भी प्रेस कीजिएगा नोटिफिकेशन के लिए अभी हां मैं कैंडल लगा दूंगी एक स कर अच्छी दोगी होगी है झाल झाल